एंबोच तो आई चयानल आज मैं आपको चाय कैसव बनाए जाती है वह बनाना सिखांगा मैं environment यिक दोद लिया आ और इक टेबल स्कून मैंने झूगर लीज हैं एक टेबल स्कून मैंने ने रेड लेबल तहाई की अब देखिए यह मैंने इसको डाल दिया है पहले अब हम इसमें मैंने ली है वो डालूँगी शूगर अपने टेस्ट के लिग कम जादा और वैसे इसमें कम ही डालना चाहिए क्योंकि हम इसमें चॉकलेट भी डालेंगे उससे भी और मिठा हो जाएगा और यह 1 टेबल क्षिए देर चौकलेट पकटी देर कि उसके मैं दोक्तिया स्वेडि देर पाइगा शौकलेट दालेंगे देखिए इसमें कैसे उबाल आ रहा है अभी ये देखिए आप इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं लेकिन मैंने इसमें पानी नहीं डालाया है पानी डालना आपके लिए पानी डाल सकते हैं मैंने इसमें बिल्कुल भी पानी आइंड नहीं किया है फ्रेंड्स देखें हमारे चाय में खद्दा आ गया है उसके बाद यह मैं अपनी दो ब्रिक्स है चॉकलेट की वह इसमें डाल रही हूं अब देखें इसको मैल्ट करने के लिए इसको हम थोड़ा सा इस्पून से चला रहे हैं ताकि जल्दी से मैल्ट हो जाए इसके अंदर यह देखें आप सब इसको जरूर प्राइ करके देखें कि चॉकलेट की चाय कैसी लगती है और यह बहुती फेमस ड्रिंक भी है यह देखें अभी यह हमारी पिगली नहीं है इसमें चॉकलेट इसको हम थोड़ा सा और पिगनाएंगे अभी लिदेशी फ्रेंड्स यह हमारी चाय पकरी है मैंने थोड़ी सीम की वी थी थोड़ी मैंने हाई कर लिए अपनी फ्लेम को इस तरह से अभी यह मैल्ट नहीं हुई हमारी अभी एक दो मिनट में मैल्ट होने वाली है यह देखें इसको थोड़ी सिम कर दिया है ताकि यह मैल्ट हो जाए अच्छी तरह से ओर अब यह देखिए हमारी यह जो चाय है अब इसमें एक उफान आ गया है यह अच्छी तरह से पक चुकी है यह देखिए मैंने इसको पहले सिम करके इसको कड़ा लिया है और जो हमारी चौकलेट है वह भी देखिए पूरी मैंट हो चुकी है यह देखिए अब यह जो हमारी चाय है यह पकर तयार हो चुकी है अब हम इसको बंद कर देंगे और अब प्रेंड्स यह अब हमारी चाइब बनकर तयार हो गई है अब घर पे ट्राइब करें चोकलेट चाइब कैसे बनती है बहुत ही टेस्टी लग रही है पीने में आग सब अपने घर पे जरूर ट्राइब करें एक बार प्लीज लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब माई चैनल thank you for watching